कविता मंजरी श्रिंखला में आपका स्वागत है इस क्रम में आईए सुनते हैं सूरे कांथ त्रिपाथी निराला की एक कविता ध्वनी कविता सुनने से पहले आईए सुनते हैं उनका परिचाए सूरे कांथ त्रिपाथी निराला का जन्म पश्चिम बंगाल के महिशादल रियासत में सन 1896 में हुआ जीवन की अनेक विपदाओं का डटकर सामना करने वाले कवि निराला अपनी ओजस्वी कविताओं के लिए जाने जाते हैं जस समय निराला जी ने कविताओं की रचना की वो युग भारतिय इतिहास में समाज में फैली अनेकों असमानताओं का था जिनका वर्णन उनकी रचनाओं में साफ साफ दिखाई पड़ता है सूरे कांथ त्रिपाठी निराला की प्रसद्ध का वेरजनाएं हैं अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसिदास, अणिमा, अपरा, बेला और नए पत्ते साथी साथ इनके कहानी संग्रह, उपन्यास और निबंध संग्रह भी प्रसद्ध रहे हैं उन्होंने पहले समन्वय, फिर मतवाला और उसके बाद सुधा पत्रिका का संपादन भी किया सन 1901 सच में निराला जी का निधन हो गया तो आईए सुनते हैं परिमल से इनकी कविता ध्वनी अभी न होगा मेरा अंत अभी अभी ही तो आया है मेरे मन में मृदुल वसंत अभी न होगा मेरा अंत हरे हरे ये पात डालियां कलियां कोमल गात मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूंगा निध्रित कलियों पर जगा एक प्रत्यूश मनोहर पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खीच लूंगा मैं अपने नव जीवन का अम्रित सहर्श सीच दूंगा मैं द्वार दिखा दूंगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनंद अभी न होगा मेरा अंद प्राहा यौवन या युवावस्था की तुलना वसंतरे तुसे की जाती है और कवी निराला ने भी इस छोटी और सुन्दर कविता में इनकी समानता करते हुए प्रकृती और शारिरिक अवस्था का बड़े ही सुन्दर ढंग से वर्णन किया है ये दोनों ही अवस्थाएं वसंतरितु इवं यौवन या प्रकृती अथ्वा शरीर के सुन्दर्य के आकर्शन को दर्शाती है अभी आपने इस कविता को सुना इस कविता के भाव से संबंधित किसी और कविता की रचना कीजिए